हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर और आज मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप भी अपने मोबाइल में माराथी टाइपिंग करना चाते हो तो कैसे की जाती है आईए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और आप समझ जाएंगे सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स को चालू कर ले रहे हैं तो मोबाइल में settings को चालू कर लीजिए और यहाँ पर आपको एक option डूढ़ना है जिसका नाम होगा additional settings तो इसे देख लीजिए और open कर लीजिए फिर यहाँ पर आपको एक option मिलेगा जिसका नाम होगा language and input इस पर किलिक करें और यहाँ पर आपको मिलेगा manage keyboard इस पर touch करिए और यहाँ पर आपको मिलेगा gboard यहाँ पर अगर आपका कोई और option चालू है तो सबसे पहले आप इसे चालू कर दीजिए और बाकी सब को बंद कर दीजिए फिर आपको मिलेगा यहाँ पे settings आप इस पे touch करें और आप ऐसे page पे पहुँच जाओगे पर यहाँ पे आप इस page पे नहीं पहुँच पा रहे हो आपको ढूणने में दिक्कत आ रही है तो आप अपने mobile में keyboard को चालू करें कहीं पर भी चाहे whatsapp या message में यहाँ पे आपको मिलेगा एक settings का icon या नीचे की तरफ ढूण लीजिए इसको इसके अंदर भी आपको मिल सकता है तो यहाँ पे आप settings पे touch करें और आप इसी page पे पहुच जाओगे यहाँ पे आप language पे click करें यहाँ पे आपको मिलेगा add keyboard इसके click करें और यहाँ पे ढूंड़े माराथी अगर नहीं मिलता है तो search कर लीजिए माराथी इंडिया पे टच करें यहाँ पर अगर आप माराथी जानते हैं तो आप यह वाला सिलेक्ट करें अगर नहीं जानते हैं तो यह वाला सिलेक्ट करें इससे क्या होगा यहाँ पर आप हिंदी में टाइप करेंगे जैसे कि आप कैसे हैं तो वो आटमेटिक महाराथी में तब्दील हो जाएगा तो यहाँ पर हम इस वाले पर टच करते हैं और डन वाले आप्शन पर टच कर देते हैं फिर आपको जाना है वाटसेप में या वहाँ पर जहाँ पर आप टाइप करना चाहते हैं यहाँ पर अभी English keyboard आ रहा है यहाँ पर आपको मिलेगा Space Bar आप इसे Long Press करें यानि दबाये रखे और यहाँ पर आपको मिलेगा Marathi इस पर टच करें और यहाँ पर Marathi वाला keyboard आ जाएगा यहाँ पर कई सारी चीजे हैं आप देख सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ